जय हिंद, welcome to Vijaypath education Palampur. आज HRTC Conductor की सेकंड क्लास हमारी रहेगी। फर्स्ट क्लास में हमने पचास ट्रैफिक और रोड सिग्नल के बारे में डिस्कशन की थी, जिसमें बिल्कुल इम्पॉर्टेंट क्वेश्चन आपके साथ शेयर किए गए थे। उसकी पीडीएफ आपको हमारे टेलीग्राम चैनल, व्हाट्सएप ग्रुप और एप्लीकेशन के ऊपर प्रोवाइड कर दी गई है। सेकंड क्लास हमारी HRTC Conductor से रिलेटेड फिर से आपके लिए रहने वाली है, जिसमें हम आज फिर से जो नेक्स्ट ट्रैफिक रूल या सिग्नल हैं, लोगो जो होते हैं उनके उनके बारे में हम डिस्कस करेंगे। तो फिफ्टी वन क्वेश्चन आपके पास ही रहेगा। तो नंबर फिफ्टी वन हमारे पास रहेगा। नंबर फिफ्टी वन को आप ध्यान से देखिए थोड़ा सा। इसमें आपको आ, क्या बताया गया है कि <clears throat> एक टी की शेप में जो है वो एक चित्र बनाया गया है। अगर आप इसको अपने स्क्रीन को थोड़ा सा अगर रोटेट करें तो आपको एक पूरा का पूरा टी लगेगा। इसका मतलब क्या है, आगे की सड़क आर पार नहीं है, मतलब कि आप आगे से जो है वो आर पार नहीं देख सकते, मतलब आपको सामने जो है वो चीज़ नहीं दिखेगी। ठीक है, नंबर 52 को ध्यान से देखिए। यहाँ पे एक क्या बताया गया है, नीचे जो है वो पानी की तरह एक लहरें जो है वो बनाई गई हैं कुछ इस तरीके से, और ऊपर जो है वो एक बोट बनाई गई है। मतलब यहाँ पे क्या है, फेरी है, मतलब आप यहाँ से क्या कर सकते हैं, नदी को पार कर सकते हैं। नेक्स्ट नंबर 53 बिल्कुल इजी सा है और बिल्कुल आसान सा चित्र जो है वो आपके यहाँ पे दिया गया है। नंबर 53 को आप जब आप देखेंगे इसमें पी का एक चित्र दिया गया है, मतलब पी का मतलब क्या है, पी का मतलब होता है पार्किंग। ठीक है, और दोनों तरफ एरो लगाए गए हैं, इस तरफ भी है, इस तरफ भी है, इसका मतलब दोनों तरफ आप क्या कर सकते हैं, पार्क कर सकते हैं। नंबर 54 पी फिर से लगाया है, यानी कि पार्किंग तो है, लेकिन नीचे एक स्कूटर का चित्र है, मतलब यहाँ पे हम पार्क किसको किसको कर सकते हैं, स्कूटर को कर सकते हैं, मोटरसाइकिल को हम यहाँ पर पार्क कर सकते हैं। नेक्स्ट नंबर 55 के ऊपर रहेगा, इसमें भी पी का चित्र दिया गया है और नंबर 55 और 56 दोनों को मैं साथ में कवर करूंगा, दोनों पार्किंग हैं। 55 में ऑटो का चित्र है, मतलब यहाँ पे ऑटो को हम पार्क कर सकते हैं। नंबर 56 में टैक्सी का चित्र है, यानी कि गाड़ी है, तो हम वहाँ पे किसको पार्क कर सकते हैं, गाड़ी को पार्क कर सकते हैं। नंबर 57 आपने देखा ही होगा, पेट्रोल पंप।
सॉरी, पेट्रोल पंप का एक चित्र है जहाँ से आप अपने गाड़ी में फ्यूल को भरवा सकते हैं। लेकिन एरो को ध्यान से देखिए, एरो किस दिशा में है? राइट साइड है। तो पेट्रोल पंप कौन सी दिशा में हुआ? राइट साइड की दिशा में हुआ। नेक्स्ट 58, इसमें एक गाड़ी जो है वो जा रही है। थोड़ा मैं इसको 58, 59 इन तीनों को मैं इकट्ठा बताता हूँ, ठीक है, इन तीनों को मैं इकट्ठा बताता हूँ, ठीक है। 58, 59, 60, 61, ठीक है। देखिए 58 में गाड़ी जा रही है, उसने येलो लाइट को ब्लिंक किया है, ठीक है, येलो लाइट को उसने क्या किया है, ब्लिंक किया। अगर आप यहाँ पे देखें थोड़ा सा ये वाली चीज़, ठीक है, येलो जो है वो क्या है, छोटा कर देता हूँ इसको मैं, ये ये आपको लाइट जो है वो चमकती हुई दिखाई दे रही है और उसने हाथ जो है वो अपना बाहर निकाला है, कौन सी दिशा में, राइट। मतलब ये एक राइट साइड मुड़ने का एक तरीका है। जब आप 59 को देखेंगे, इसमें इसने अपना हाथ नहीं निकाला क्योंकि एरो किस दिशा में है, इसने अपना सिंबल गाड़ी का जो है वो कौन सी लाइट इसने ब्लिंक की है, लेफ्ट साइड ब्लिंक की है। तो जब भी हम लेफ्ट साइड मुड़ते हैं तो अपना हाथ हम नहीं निकाल सकते क्योंकि इतना दूर है हाथ, हम सिर्फ राइट साइड में निकाल सकते हैं, ठीक है जी। तो ये लेफ्ट साइड मुड़ने का तरीका हो गया। अ, उसके बाद नंबर 60 में उसने हाथ बाहर रखा है, कोई भी लाइट ब्लिंक नहीं की है, सिर्फ हाथ बाहर किया है और <coughs> यहाँ पे दो रेड कलर के निशान दिए गए हैं, एक ऊपर की तरफ एक नीचे की तरफ। मतलब कि जब हम किसी गाड़ी को रोकते हैं तो कैसे रोकते हैं, अपना हाथ देते हैं, ठीक है। जैसे अगर आपको बस को रोकना हो तो हम क्या करते हैं, हाथ ऊपर नीचे करते हैं, तब बस रुकती है। इसका मतलब ये सिंबल किसका है, किसी वाहन की स्पीड को धीरे करने के लिए क्या है, एक इशारा है। उसके बाद 61 भी कुछ इसी तरीके का है और उसने अपना हाथ जो है वो ऊपर की तरफ किया है। ऊपर की तरफ करने का मतलब है वाहन को रोकने का इरादा है उसका, ठीक है, वाहन को रोकने का इशारा जो है वो उसने किया है। नेक्स्ट सिक्सटी टू है हमारे पास। 62 में यहाँ पे बिल्कुल क्रॉस लगाया गया है और ब्लू कलर का चित्र है, बिल्कुल क्रॉस, यानी कि आप यहाँ पे कोई भी पार्क नहीं कर सकते। नंबर 63 में एक एरो दिया गया है, किस तरफ है, लेफ्ट साइड है, मतलब आपको किस तरफ मुड़ना है, बिल्कुल लेफ्ट साइड ही आपको टर्न करना है। नंबर 64 को हम देखते हैं, प्लस का सिंबल और बेड का सिंबल है, तो यहाँ पे ये चित्र किसको दर्शाता है, अस्पताल को दर्शाता है। एरो जो है वो आपका लेफ्ट साइड है, यानी कि अस्पताल किस दिशा में है, लेफ्ट वाली साइड में है। नंबर 65, यहाँ पे चित्र में राइट साइड की तरफ एरो है और आई थिंक हमने ये फर्स्ट क्लास में आ, कर लिया था। हाँ, ये हमने शायद कवर कर लिया था। हाँ, राइट साइड की तरफ एरो है और बीच में क्रॉस है, मतलब आप दाईं तरफ नहीं मुड़ सकते। नंबर 66 में अप डाउन, एक ऊपर की तरफ रास्ता, एक नीचे की तरफ रास्ता और बीच में क्रॉस, मतलब कि दोनों सड़कें क्या हैं, बंद हैं। नंबर 67 में हम देखें तो एरो जो है वो एक ऊपर की तरफ है और एक आपका लेफ्ट साइड है, तो बाएँ ओर क्या है, सड़क है, बाईं ओर आप मुड़ सकते हैं। उसके बाद नंबर 68 है, तो इसको हम नागमोड़ी सड़क बोलते हैं, नागमोड़ी चौक आप इसको बोल सकते हैं। कुछ इस तरीके का चौक आपको देखने को मिलेगा, इसको नागमोड़ी चौक बोलते हैं, मतलब कि टोटल चार पाँच रास्ते जो हैं वहाँ से आपके निकलेंगे। अगर कुछ इस तरीके का एक ऐसा प्लस का चित्र अगर आपके पास दिया होगा तो इसका मतलब है वहाँ पे आगे क्या है, मेन रोड है, मेन रोड है आपका, ठीक है। जैसे कि लिंक रोड से जब आप मेन रोड में क्रॉस करते हैं तो ऐसा चित्र जो है वो दिया जाता है। नंबर सेवेंटी एक पटड़ी का चित्र दिया गया है, तो आप इसको जो है वो एक रेलवे लाइन का भी फाटक जो है वो आप इसको बोल सकते हैं। उसके बाद देखिए सिर्फ एक बेड का चित्र है, तो बेड का चित्र अस्पताल नहीं होता है। बेड का चित्र मतलब है वहाँ पे आपको शांत रहना है, बिल्कुल शोर शराबा वहाँ पे आपको नहीं करना है। ये आपका एक ऐसा स्थान हो सकता है जैसे कि रेस्ट हाउस वगैरह है, ठीक है, वहाँ पे बिल्कुल शांति जहाँ पे चाहिए वहाँ पे इस तरीके के सिंबल जो हैं वो लगाए जाते हैं। नेक्स्ट सेवेंटी टू है, इसमें रास्ता आगे की तरफ तो है, आगे की तरफ रास्ता तो है, लेकिन वहाँ से आगे रेड कलर कर दिया है, उसको बंद कर दिया, मतलब आगे रास्ता नहीं है, ये इसका चित्र है। नंबर सेवेंटी थ्री जो है इसमें नीचे की तरफ क्रॉस है लेकिन ऊपर की तरफ बिल्कुल भी क्रॉस नहीं है, तो आप ऊपर की तरफ जा सकते हैं, नीचे की तरफ नहीं आ सकते, तो इसका मतलब है सिर्फ एक तरफ जो है वो रास्ता है। अब देखिए ध्यान में रखना है आपको, अगर सिर्फ प्लस का चित्र है तो उसका मतलब है प्राथमिक चिकित्सा पद, अगर सिर्फ बेड का चित्र है तो मतलब शांति वाला एरिया, लेकिन प्लस और बेड दोनों का चित्र है तो उसका मतलब होता है अस्पताल। ये चीज़ भी आपको ध्यान में रखनी है। नंबर 75 को हम करेंगे। ये जो नंबर 75 है इसमें हमें बताया गया है कि यहाँ पे क्या है, रेलवे क्रॉसिंग की बात जो है वो यहाँ पे की गई है। नंबर 76 इसमें राइट तरफ आपको मुड़ना है। 77 हमने पहले भी इसको रीड कर लिया, ये सिर्फ एक तरफ का रास्ता है, सिर्फ आप नीचे की तरफ जो है वो आ सकते हैं। नंबर 78 जो है इसमें दो एम लिखा है, मतलब दो मीटर से अधिक चौड़ाई वाले वाहन के अंदर जो है वो आप नहीं जा सकते, मतलब रास्ता जो है वो थोड़ा सा क्या है, कंजस्टेड है, रास्ता थोड़ा सा कंजस्टेड है, यानी कि दो मीटर वाले <clears throat> वाहन जो है वो यहाँ से जा सकते हैं। नेक्स्ट नंबर सेवेंटी नाइन है, इसमें हमें बताया गया कि तीन मीटर से अधिक ऊंचाई वाले वाहनों के लिए जो है वो क्या है, प्रवेश है। यानी कि जो हाइट है वाहनों की, जैसे कि साढ़े तीन मीटर से जो अधिक ऊंचाई वाले वाहन है वो वहाँ से प्रवेश कर सकते हैं। ये हमने एटी वाला जो है वो पहले भी कुछ इस तरीके का पढ़ा, और यहाँ पे लिखा गया है सिक्स टी, मतलब छः टन वाले भार वाले व्हीकल जो हैं या फिर ट्रक जो हैं वो इस रास्ते से गुजर सकते हैं। तो हमने अभी तक टोटल 80 क्वेश्चन जो हैं वो डिस्कस कर लिए हैं सिंबल से रिलेटेड। और नेक्स्ट पार्ट जो हमारा रहेगा वो लास्ट पार्ट रहेगा इस क्लास का, जिसमें हम जितने भी हमारे पेंडिंग सिंबल बचे हैं उनको हम डिस्कस करेंगे। अभी तक अगर आपने Vijaypath Education App download नहीं किया है तो उसको आप डाउनलोड कीजिए, और जो भी हमारी HRTC बैच की जो फ्री क्लासेस हैं वो भी आपको उस ऐप में देखने को मिलेंगी, जो भी हमारी पेड क्लासेस हैं वो भी आपको देखने को मिलेंगी उसमें, आप उसको ज्वाइन ज़रूर कीजिए। जल्दी ही नेक्स्ट क्लास के साथ मैं आपसे मिलूंगा, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।